हेलो फ्रेंड्स अगर आप यह चाहते हैं कि इस बार 11 और 12 में हम साइंस रख करके पढ़ाय करेंगे तो यह वीडियो को आप जरूर देखें क्योंकि इस वीडियो के माधियम से मैं बताऊंगा आपको कि साइंस स्ट्रीम लेकर के पढ़ाय करने से क्या-क्या फाइदे हैं य तो देखिए सबसे पहले जानीजे कि 11 और 12 में जो साइंस जो रखते हैं तो टोडल आपको तीन सब्जिक्स अब्हकर पढ़ने का रहता है. क्या-क्या पढ़ने का रहता है, सबसे पहले फिजीक्स हैं, केमिस्ट्री हैं, मैंथ हैं और बाया लोजी हैं लेकिन इसमें भी दो केटिग्री हैं यानि फिजिक्स या तो आप फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ रखिए या फिर आप फिजिक्स केमिस्ट्री बाइलोजी रखिए तो इसमें दो रास्ते हैं तो आपको चूज करना है कि आपको कौन सा रास्ता में जाना है यानि आप फिजिक्स केमिस्ट्री म करेंगे तब तो आपको यह डिसाइड करना है कि आपको इंजीनियर बनना है कि यह डॉक्टर बनना है कि वह अधर सलाइन में जाना है अगर आपको मेडिकल फिल्ड में जाना है मेडिकल फिल्ड में अगर आपको केरियर बनाना है तो आपको जो है मैं बाइलोजी आपको करना है तो आपको तो पता चली गया होगा कि साइंस में कितने सब्जेक्ट पढ़ने कर रहता है और आपको कौन सा सब्जेक्ट सब्जेक्ट करना है अब आईए मैं आपको पता दू कि 11 और 12 में साइंस अगर आप रखते हैं तो तो आपको कौन-कौन से गवर्मेंट जो मिलेंगे, आपको कौन-कौन से सरकारे नोक्री मिलेंगी, तो देखिए सबसे पहले बात, आप पुलिस बन सकते हैं, आप जो है की IS, IPS और दिगर जो है की नोक्रियां होती हैं, उसमें आप जा सकते हैं, साइंस लेकर के, या फिर चाहते हैं कि हम आयर फोर्स में जाएंगे, उसमें अपना केरियर बनाएंगे, तो आप आयर फोर्स में जा सकते हैं, आगर आप यह चाहते हैं, कि हम आप ऑफिसर्स बनेंगे, तो आप SSC जो एक्जाम निकालती हैं, तो उसके द्वारा भी जो है कि आप ऑफिसर्स बन सकत अगर आप यह कहते हैं कि हम नवी में अपना केरियर बना चाहते हैं तो उसमें भी कर सकते हैं कहने के मतलब है कल साइथ क्सा सब्कbreaker को मलनी थी या फिर आ कोमर्स रक करके जो जो तो आर्ट्स हो या कॉमर्स में जो जो नोक्रिया मिल सकती हैं आप साइंस रख करके आप तीनों यानि साइंस आर्ट्स और कोमर्स तीनों फिल्ड में आप जा सकते हैं आप अगर साइंस रखते हैं तो ठीक है यानि आर्ट्स में जो जो नोक्रिया मिल सकती थी साइंस पढ़ सब्सक्राइब नहीं जा सकते हैं तो यह सभी फायदे होते हैं साइस तयारी करने से ठीक है तो मैंने तो थोड़ा बहुत बताया गौवर्मेंट जॉब के बारे में तो इससे भी बहुत ज्यादा और भी नोक्रिया हैं जो कि मैं गिनाना भी मुनासिब नहीं समझता हूं Tech में अपना बना सकते हैं अगर आप से रखते तो यह पिर अगर आप यह चाहते हैं कि हम संट बनेंगे तो और चीवात है आप से सब्सक् Two उसमें आप अपना करियर बना सकते हैं, अगर आप यह साहते हैं कि हम गवर्मेंट इंपुलाई बनेंगे तो उसमें भी कर सकते हैं, पाइलेट बन सकते हैं, आप फार्मासिस्ट बन सकते हैं, अर्ची टेस्ट बन सकते हैं, टीचर बन सकते हैं, लोयर बन सकते हैं, उसके बा से अगर कंपर करेंगे साइंस को तो साइंस नमर एक पर आता है अगर आप साइंस को और कॉमर्स को कंपर करेंगे तो आप साइंस को नमर एक पर पाएंगे यानि कहने का मतलब है कि साइंस को मर और आर्स में साइंस नमर एक पर आता है साइंस अगर आप रखते हैं तो आप ज साइन्स का चैन करें साइन्स बहुत ही अच्छा जो के पॉंफर्म करेंगे आपके लाइफ को बनाने में आपका केरियर बनाने में तो देखिए अगर आप एक डॉक्टर बना चाहते हैं तो आप साइन्स रखें डॉक्टर बन सकते हैं उसके फार्मस बन सकते हैं नर्स बन सक साइंस रखते हैं और उसके बाद में गिरेजोशन मुकमल करते हैं तो आपके नजर आपके सामने बहुत सारे तरीके खुल जाते हैं बहुत सारे रास्ते खुल जाते हैं ठीके आप अपना सपना को पूरा कर सकते हैं साइंस को ले करके आई होप आपको बहुत ही अच्छी तरी किसा समझ में आ गया है कि science stream को ले करके science subject को ले करके अगर हम पढ़ाय करते हैं 11 और 12 में तो हम क्या-क्या बन सकते हैं अपना career कैसे बना सकते हैं कौन-कौन से government job मिलेंगी क्या-क्या हम कर सकते हैं हर चीज मैंने आपको बताया तो अगर आपको हमारे इस वीडियो से जरा भी फाइदा पहुचा है तो प्लीज हमारे चैनल को आप सबस्क्राइब करेंगे लाइक करेंगे शेयर करेंगे तो मिलते हैं एक और वीडियो में तब तक के लिए